साथियों, जब मैं 20 साल पहले गुजरात का मुख्यमंत्री बना था, तो मैंने वहाँ एक बात नोट की थी, वहाँ आदिवासी बेल्ट में, जो भी स्कूल थे, इतना बड़ा आदिवासी समुदाय था, लेकिन पिछली सरकारों को, आदिवासी खेत्रों में, साइन्स स्ट्रीम की स्कूले बनाने में, प्रात्विक्ता नहीं थी, अब सोचिये, जब आदिवासी बच्चा, साइन्स ही नहीं पड़ेगा, तो डॉक्टर इंजिनियर कैसे बनता, इस चुनवती का समाधान, हमने उस पूरे बेल्ट में, आदिवासी खेत्र के स्कूलों में, साइन्स की पड़ाई का इंतिजाम करके किया, आदिवासी बच्चे, देश के किसी भी कौने में हो, उनकी सिक्षा, उनका भविश्य, ये मेरी प्रात्विक्ता है, आज देश में, एक लव्य मोडल आदिवासी विद्यालों के संक्या में, पांच गुना की वृद्धी हुई है, दोहजार चार से दोहजार चौदा के बीच, दस वर्षों में केवल नब्बे एक लव्य आदिवासी स्कूल खुले थे, लेकिन दोहजार चौदा से दोहजार बाइस तक, इन आठ वर्षों में, पांच सो से ज़ादा एक लव्य स्कूल स्विक्रुत हुए है, वर्तमान में, इन में चार सो से ज़्यादा स्कूलों में, पढ़ाई शुरू भी हो चुकी है, एक लाग से ज़्यादा, जन जातिय च्छात्र च्छात्राएं, इन नए स्कूलों में पढ़ाई भी करने लगे हैं, इस साल के बजेट में ऐसे स्कूलों में करीब करीब 40,000 से भी ज़्यादा सिक्षकों और कर्मुचारियों को बर्ती की भी गोषणा की गई है अनुस्विचित जनजाति के युवाओं को मिलने वाली स्कॉलर्शिफ में भी दो गुने से ज़्यादा की बड़ोत्री की गई है इसका लाप 30,000,000 विद्यार्दियों को मिल रहा है साथियों आदिवासी युवाओं को भाषा की बाधा के कारण बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता था लेकिन नई राष्ट्रिय शिक्षानीती में मात्रु भाषा में पढ़ाई के विकल को भी खोल दिये गए है अब हमारे आदिवासी बच्चे आदिवासी युवा अपनी भाषा में पढ़ सकेंगे आगे बढ़ सकेंगे